नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। मैं 10 लाजवाब नुस्खे लेकर आया हूँ। हमेशा याद रखिए ये 10 लाजवाब नुस्खे, इन्हें जानने के लिए कृपया हमारे वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर भी, करके भी इससे रिलेटेड और वीडियो को देख सकते हैं, जिससे कि आपको फ़ायदा मिले। अब मैं बात करूँगा, हमेशा याद रखिए ये दस लाजवाब नुस्खे। हमारा लाइफस्टाइल दिनों दिन बदलता जा रहा है। घर की बजाय हमें बाहर का खाना ज़्यादा टेस्टी लगता है। नतीजा कभी गला खराब तो कभी खांसी, लेकिन हर दवा लेने से बेहतर है कि हम कुछ घरेलू नुस्खों को अपनाएँ और जल्द राहत पाएँ। भारतीय रसोई में आपको हर मर्ज की दवा मिलेगी। आइए जानते हैं कुछ ऐसे नुस्खों के बारे में जो दादा नानी के समय से ही मशहूर हैं। पहला, गर्म दूध और हल्दी। हल्दी सिर्फ दाल सब्जी में ही डालने के काम नहीं आती, इसमें कई औषधीय गुण भी हैं। सौंदर्य से लेकर त्वचा, पेट और सर्दी आदि के लिए भी हल्दी उपयोगी होती है। सर्दी जुकाम हो तो चोट लगी हो, हल्दी वाला गर्म दूध पीने से तुरंत राहत मिलती है। अजवाइन और नमक। नमक अजवाइन के पराठे तो सबको अच्छे लगते हैं, लेकिन जब पेट खराब या बदहजमी हो तो बस आधा चम्मच अजवाइन एक चुटकी नमक के साथ फांके और बदहजमी दूर हो जाएगी। तुलसी और काली मिर्च। तुलसी सबके घरों में आम होती है क्योंकि लोग इसकी पूजा करते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि यह हमें बीमारियों से भी दूर रखती है। 10 से 15 तुलसी के पत्ते और 8 से 10 काली मिर्च के दोनों की चाय बनाकर पीने से खांसी, सर्दी और जुकाम में आराम मिलता है। अदरक की चाय। अदरक कड़वी ज़रूर होती है, लेकिन इसका स्वाद अच्छा लगता है। अदरक वाली चाय सर्दी जुकाम से तुरंत राहत दिलाती है और माइग्रेन माइग्रेन के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। पांचवा, कच्चे बादाम। बादाम रात भर भिगोकर और छिलका निकालकर खाने चाहिए। ये आंखों की रोशनी बढ़ाते हैं और याददाश्त को भी तेज़ रखते हैं।
छः, सरसों का तेल। सरसों का तेल भी लाभकारी होते हैं। ज़रा सा गर्म करके जोड़ों पर लगाए जाए तो दर्द में आराम मिलता है, इससे खुश्की भी ख़त्म होती है। सेवन्थ, एक कटोरी दही। दूध और दही भारतीय रसोई में ढेरों तरह से इस्तेमाल होते हैं। अगर बालों में सिकरी हो तो बस दही, हल्के हाथों से दही बालों में लगाएं और मसाज करें। रूसी तो हटेगी ही, साथ ही बालों में चमक भी आएगी। आठवां, एक चम्मच चीनी। चीनी सिर्फ दूध में मिठास के लिए ही नहीं बल्कि दवा के रूप में भी इस्तेमाल होती है। जब हिचकी आए और आप परेशान हो जाएं, बस एक चम्मच चीनी मुंह में डालें और धीरे-धीरे चबाएं और हिचकी गायब। नाइन्थ, नींबू और शहद। यह वजन करने का ज़बरदस्त वजन कम करने सॉरी यह वजन कम करने का ज़बरदस्त नुस्खा है। बस एक गिलास पानी में एक नींबू का रस और दो चम्मच शहद मिलाकर पिएं और मोटापा गायब हो जाएगा। दसवां, पका केला। दस्त में बस एक केला आराम दे देता है। आप एक केला खाएंगे तो दस्त से आराम मिल जाएगा। इसे सौंदर्य के फेस पैक, फेस मास्क के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और इससे जो फेस है वो काफ़ी ग्लो आता है, काफ़ी सुंदर हो, हो जाता है, उससे दाग धब्बे मिट जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे दस ऐसे लाजवाब नुस्खे जो आपको हमेशा याद रखने चाहिए और जब इनकी ज़रूरत पड़े, ये छोटी-छोटी जो बीमारियां हैं, आप इनके लिए डॉक्टर पर जाने के बजाय या डॉक्टर से दवाई लेने के बजाय इन नुस्खों को आजमाइए। इससे ना तो कोई आपको साइड इफ़ेक्ट होगा, इसके साथ-साथ आपके लिए आपको जल्दी आराम भी मिलेगा और without side effect, without any खर्चा। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। हमेशा याद रखिए ये दस लाजवाब नुस्खे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। शेयर इसलिए ताकि उन मेरे भाइयों तक भी वह वीडियो, यह वीडियो पहुंचे जिनको इस वीडियो की देखने की सबसे अधिक ज़रूरत है, ताकि वह इसको देखकर इससे लाभ उठा सकें। इसके साथ साथ आप हमारे YouTube channel crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त घरेलू नुस्खों द्वारा इलाज लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।